नशे के काले कारोबार पर नकेल कसते हुए सोलन पुलिस ने चरस के दो मामले पकड़ने में कामयाबी हासिल की है। दोनों मामलों की पुष्टि डीएसपी चमनलाल ने की। जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि सोलन पुलिस की एसआईयू टीम के हेड कांस्टेबल महीपाल के नेतृत्व में गश्त के दौरान मोहन पार्क में एक व्यक्ति की चेकिंग की गई। चेकिंग के दौरान उस व्यक्ति से 500 ग्राम चरस पकड़ने में कामयाबी हासिल हुई है। उन्होंने बताया कि व्यक्ति की पहचान जीवन बहादुर के रूप में हुई है। ये मूलतः नेपाल का रहने वाला है। वहीं दूसरा मामला उन्होंने बताया कि धर्मपुर थाने के अंतर्गत गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस टीम ने मोहम्मद रफीक नामक व्यक्ति के घर पर छापा मारा और तलाशी के दौरान उनके घर से तिरासी दशमलव सात पाँच ग्राम चरस पकड़ी गई है। पुलिस ने दोनों मामलों में एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है और दोनों अभियुक्तों को गिरफ़्तार कर लिया है।
हाँ, पिछले कल पुलिस ने जो है दो मामले चरस के पकड़े हैं। एक मामला एसआईयू में जो अपने हेड कांस्टेबल हैं महिपाल जी, वो अपनी टीम के साथ पेट्रोलिंग पे थे मोहन पार्क में, तो वहाँ से एक व्यक्ति है जीवन बहादुर, ये बेसिकली मूल निवासी जो है नेपाल का है। आ, ये गश्त पे थे और इसकी तलाशी ली उन्होंने, आधा किलो चरस बरामद हुई और ये मामला दर्ज कर दिया और इसको अरेस्ट कर लिया। इसी प्रकार एक मामला जो है धर्मपुर पुलिस में एसएचओ साहब धर्मपुर, उन्होंने एक मोहम्मद रफ़ीक हैं एक, और उसके घर में तलाशी की है और वहाँ से तिरासी पॉइंट पचहत्तर ग्राम चरस बरामद की है। इसमें मामला दर्ज हो गया और इसको भी अरेस्ट कर लिया मोहम्मद रफ़ीक को।